हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? मैं Raman Dixit, आपका इंग्लिश टीचर, आज की इस इंग्लिश क्लास में आपका स्वागत करता हूं। और आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं जिसका नाम है टेंस। और आज हम इसके टू पार्ट्स, जो फर्स्ट टू पार्ट है प्रेजेंट टेंस के, PresentIndefinite और Presentcontinuous Tense को डिस्कस करेंगे। और इसमें क्या होता है कि दो ग्रुप आपको याद करने हैं। दो ग्रुप कौन कौन से हैं? वो आई वी यू दे प्लूरल का एक ग्रुप है, ठीक है, आई वी यू दे और प्लूरल का एक ग्रुप हो जाएगा आपका। और इसके बाद ही शी इट और सिंगुलर का एक ग्रुप हो जाएगा। तो ये दो ग्रुप आपको जब याद हो जाएंगे तो इनमें डिफरेंस पता चल जाएगा कि PresentIndefinite Tense को हम जब आ, करते हैं तो उसमें क्या डिफरेंस रहता है। जो आई वी यू दे और प्लूरल का जो ग्रुप है उसमें हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे, ठीक है, अकेली फॉर्म आएगी इसमें फर्स्ट फॉर्म। लेकिन जब हम ही शी इट और सिंगुलर को यूज करेंगे तो इसके साथ यूज करते हुए हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस का यूज करेंगे। तो आप इसको कुछ मैंने एग्जांपल्स दिए हैं उनको देख के समझ सकते हैं। देखिए प्लूरल का एग्जांपल है बॉयज प्ले क्रिकेट, ठीक है, तो बॉयज क्योंकि प्लूरल है इसलिए हमने सिर्फ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज किया। आई प्ले क्रिकेट, तो यहाँ पे आई इस ग्रुप में है तो फर्स्ट फॉर्म आई है। You do not play cricket, तो यू इस ग्रुप का है, ठीक है, तो नेगेटिव सेंटेंस है ये, तो नेगेटिव में हम do not का यूज करेंगे क्योंकि इस ग्रुप के साथ हम डू का यूज करेंगे, ठीक है। इसी तरीके से इंटेरोगेटिव सेंटेंस जब हम बनाएंगे तो डू वी प्ले क्रिकेट, तो इसी तरीके से अगर इंटेरोगेटिव नेगेटिव हम बनाएंगे तो उसको कैसे लिखेंगे, do we not play cricket, do we not play cricket, ठीक है। तो अब इसको आप ये देखिए कि भाई इसमें हो क्या रहा है कि इनमें अब आपको सिंपल सा फॉर्मूला याद हो गया है कि आई वी यू दे और प्लूरल का जो ग्रुप है उसमें हमने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लेनी है, ठीक है। ये गलती कभी मत करना, चाहे आप स्पीकिंग कर रहे हो या फिर आप राइटिंग कर रहे हो, तो आप इसको इसी तरीके से आपने करना है। इस ग्रुप के साथ आपको सिर्फ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लेनी है और डू का यूज करना है, ठीक। अब नेक्स्ट ग्रुप पे हम आते हैं, ही शी इट और सिंगुलर का जो ग्रुप है इसमें क्या है कि हमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और एस ई एस का यूज करते हैं। तो इसमें कभी भी आपको जब सिंगुलर लिखा मिले, जैसे बॉय लिखा मिला, तो आप जब प्रेजेंट टेंस की बात आएगी PresentIndefinite की, तो बॉयज प्ले क्रिकेट, ठीक है, बॉय प्लेज क्रिकेट, तो इस तरीके से ये आ जाएगा। ही प्लेज क्रिकेट, तो अब आप यहां पे देखिए वर्ब के साथ हम एस का यूज कर रहे हैं, ठीक है। अगर मान लो गो फॉर्म होती, गो वर्ब की फॉर्म होती, तो boy go goes to school, ठीक है, boy goes to school, he goes to school, तो इस तरीके से गोज जी ओ ई एस आ जाता, ठीक है। तो लेकिन इसमें क्योंकि एस का यूज होगा प्लेज प्ले के साथ, तो आगे देखिए आप, अगर इस ग्रुप के साथ ही शी इट और सिंगुलर के ग्रुप के साथ अगर हमें नेगेटिव बनाना है तो डज नॉट लगाएंगे, ठीक है। डज का यूज होगा क्योंकि यहाँ पे हम एस का यूज कर रहे हैं, जब एस का यूज कर रहे हैं तो डू के साथ भी यहाँ पे ई एस लगा देंगे, डज बन जाएगा। और आप ये देखिए कि जब डज आ जाएगा तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो जाएगी, इस फॉर्म के साथ एस या ई एस का यूज हम फिर बाद में नहीं करेंगे। तो she does not play cricket. इसी तरीके से इंटेरोगेटिव में भी हम डज का यूज करेंगे अगर ये ग्रुप है he she it, does he play cricket question mark. तो इसी तरीके से आपको ये दो बात क्लियर कर, करनी है सिर्फ कि भाई आई वी यू दे और प्लूरल के ग्रुप के साथ हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं और ही she it और सिंगुलर के ग्रुप के साथ हम वर्ब में एस या ई एस जोड़ते हैं। इसी तरीके से हम इस ग्रुप के साथ जब नेगेटिव या इंटेरोगेटिव बनाते हैं तो डू का यूज करते हैं और ही she it और सिंगुलर के ग्रुप के साथ क्योंकि इसमें एस या ई एस जुड़ता है तो इसी तरीके से डू में भी हम एस या ई एस को जोड़ करके डज का यूज करते हैं। She does not play cricket, does he play cricket. तो इसी तरीके से आपको ये दो बातें ध्यान रखनी है कि इस ग्रुप में हमें एस या ई एस का यूज करना है और आई वी यू दे और प्लूरल के ग्रुप में हमें यूज नहीं करना है क्योंकि वो पहले ही प्लूरल है तो इसलिए उसके साथ एस या एस जोड़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि हम वर्ब को उसमें हम प्लूरल बनाने की जरूरत नहीं है। अब आप ये देखिए, तो अब हमारा PresentIndefinite क्लियर है। तो इसके बाद आप देखिए जब हम किसी हैबिचुअल एक्शन की बात करते हैं तो PresentIndefinite हम यूज करते हैं। जैसे जॉन गेट्स अप अर्ली, ठीक है, इन द मॉर्निंग, इस तरीके से हो सकता है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जब हैबिट की बात होती है तो उसकी आदत है, तो इसलिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का हमने यूज किया है। तो जॉन क्योंकि इस ग्रुप का है, सिंगुलर वाले ग्रुप का, तो गेट के साथ वर्ब की फॉर्म में एस जुड़ गया। तो आगे देखिए, जनरल ट्रूथ हो, यूनिवर्सल ट्रूथ हो, साइंटिफिक ट्रूथ हो, तो जब किसी भी प्रकार का जो ट्रूथ है तो जब हम उसकी बात करते हैं तभी हम PresentIndefinite Tense का यूज करेंगे। जैसे the sun rises in the east, sun क्या है, सिंगुलर है, इसलिए एस या ई एस का यूज हो जाएगा, sun rises in the east, और ये यूनिवर्सल ट्रूथ है तो इसीलिए इसमें क्या आएगा, PresentIndefinite. नेक्स्ट देखिए, the truth fears no exam. भाई ट्रूथ को किसी एग्जाम की जरूरत नहीं होती, किसी एग्जाम का कोई डर नहीं होता। तो इसी तरीके से ये क्या है, ये एक जनरल ट्रूथ है। तो इसी तरीके से जब कोई ट्रूथ की बात आती है तो हम PresentIndefinite का बात करेंगे। और कोई जब फैक्ट की बात करते हैं, टाइम ऑफ स्पीकिंग, जैसे जब हम बात कर रहे हो किसी से और उस टाइम की बात करते हैं, तो जैसे यहाँ पे राजू लिव्स इन दिल्ली, ठीक है, तो लिव्स, तो यहाँ पे फिर हम PresentIndefinite बात करेंगे जब हम बात करते हुए कोई बात कह रहे हैं।
तो नेक्स्ट देखिए हिस्टोरिकल प्रेजेंट की अगर बात करें, अगर हम हिस्ट्री के बारे में कोई बात कर रहे हैं तो वहां पे भी हम जब उसके बारे में कोई स्टोरी बता रहे हैं तो इसी तरीके से हम उसमें भी PresentIndefinite का यूज कर सकते हैं। अकबर विंस द बैटल, ठीक है, मान लो कोई स्टोरी बता रहे हैं तो और अकबर जीत गया, इस तरीके से हमने कोई बात बताई तो इस ये हम PresentIndefinite यूज कर सकते हैं। रनिंग कमेंट्री जब हम बता रहे हो किसी गेम की कोई कमेंट्री जब बोल रहे हो तब भी हम PresentIndefinite का यूज करते हैं। जैसे Raj, Raj passes, Raj passes the ball to Shyam and he hits it into the goal. तो इस तरीके से हम बोलते हैं जब कमेंट्री करते हैं तो ये भी हम PresentIndefinite का यूज करते हैं। तो आइए अब हम देखते हैं Present Continuous Tense. Present Continuous Tense बहुत ही, अ, इजी होता है, सबसे इजी होता है। तो इसमें क्या है कि आई के साथ हम क्या यूज करते हैं, एम का यूज करते हैं। आई एम प्लेइंग क्रिकेट, ठीक है। जब हम खुद के बारे में बात यूज करते हैं तो हम क्या करते हैं, आई के साथ एम यूज करेंगे और यू, वी और दे इन तीनों के साथ, क्योंकि ये इसी ग्रुप के हैं तो इनके साथ हम आर का यूज करेंगे क्योंकि ये प्लूरल के साथ आते हैं तो आर का यूज करेंगे। तो इनमें प्लूरल फॉर्म आ गई है। तो नेक्स्ट देखिए, boys are playing cricket, boys are playing cricket. तो यहाँ पे भी बॉयज प्लूरल है तो इसलिए आर, तो बॉयज के साथ हम आर का यूज करेंगे क्योंकि प्लूरल है। प्लूरल इस ग्रुप के साथ हम आई के साथ एम, वी, यू, दे और प्लूरल के साथ आर का यूज करेंगे। और जब हमें इंटेरोगेटिव बनाना है या नेगेटिव बनाना है तो क्या करेंगे, I am not playing cricket, ठीक है। तो यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब के बाद क्या आ जाएगा, नॉट। देखिए इसी में भी इसी तरीके से they are not playing cricket, ठीक है, we are not playing cricket, they are not playing cricket, तो यहाँ पे आ जाएगा not. Boys are not playing cricket, तो जब प्लूरल की बात आती है तब भी आर के बाद नॉट हेल्पिंग, मतलब हेल्पिंग वर्ब में नॉट जुड़ के और फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G लग जाएगा, ठीक है। तो इसमें फर्स्ट फॉर्म में क्या जुड़ेगा, I N G. कोई काम हो रहा है तो हम यहाँ पे कंटिन्यूअस टेंस। आगे देखिए, एम आई प्लेइंग क्रिकेट, ठीक है, एम आई प्लेइंग क्रिकेट, तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क आ गया। तो जब क्वेश्चन मार्क की हम बात करते हैं, जब इंटेरोगेटिव सेंटेंस की बात करते हैं तो हम एम को पहले यूज करेंगे और उसके बाद हम लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगाएंगे। इसी तरीके से प्लूरल की बात आती है तो आर बॉयज प्लेइंग क्रिकेट, ठीक है, we are we playing cricket, are you playing cricket, are they playing cricket, इस तरीके से हम इसको यूज करेंगे। इसके बाद देखिए, am I not playing cricket, are you not playing cricket, और ही she it की जब बात आती है, सिंगुलर की बात आती है, तो हम क्या करेंगे, ही she it, ठीक है, इनके साथ हम you is का यूज करेंगे, इन तीनों के साथ, ही इज प्लेइंग क्रिकेट, ठीक है। और नेक्स्ट देखिए, जब सिंगुलर की बात आती है, मान लो कोई लड़का है Raj, Raj is playing cricket, Raj is playing cricket, तो इस तरीके से इज राज प्लेइंग क्रिकेट, तो इसमें हम इज का यूज करेंगे क्योंकि ये सिंगुलर है। ठीक है, तो डियर स्टूडेंट्स बहुत ही इजी तरीके से आप इसको अगर एक बार ध्यान दें तो बहुत ही इजी होता है, चाहे इसके इंटेरोगेटिव की बात हो, नेगेटिव की बात हो या अफर्मेटिव की बात हो, तो आप इसको इजीली कर सकते हैं। तो आप इसको ट्राई कीजिए और इन दो ग्रुप को याद कीजिए और इन ग्रुप में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और इस ग्रुप में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और एस या ई एस का यूज ध्यान रखिए। तो और मैंने आपको बता दिया है कि डू और डज किस तरीके से आएगा, तो आपको सारा का सारा क्लियर हो जाएगा और आपको बहुत मजा आएगा। इसके बाद हम, अ, इसकी प्रैक्टिस भी करेंगे, एग्जाम्पल्स को लेकर के आपसे बात करेंगे। ठीक है बच्चों, थैंक यू, बाय।